सुपरमून, ब्लग मून और चंद्रग्रहन सुपरमून जब चांद और धर्ती के बीच की दूरी सबसे कम हो जाती है और चंद्रमा अपनी पूरे शबाब पर चमस्ता दिखाई देता है उसे सुपरमून कहते हैं क्या होता है ब्लग मून, ब्लग मून चंद्र ग्रहन के दोरान चांद लाल दिखता है जिसे बलग मून अर्थास रख्तिम चांद कहा जाता है दर असल पून चंद्रग्रहन के दोरान चान्द जब धर्ती की छाया में रहता है तो इसकी आबा रख्तिम हो जाती है जिसे रख्तिम चंद्र या लाल चान्द कहते हैं ऐसा तब होता है जब चान्द पूरी तरह से धर्ती की आबा में ढग जाता है ऐसे में भी सूरज की लाल किरन स्केटर होकर चांदा तक पहुँचती है क्या होता है चंद ग्रहन, लुनार अक्लिप्स, चंद्रा ग्रहन तब होता है जब सूर्य पृथवी एवं चंद्रमा ऐसी स्थिती में होते हैं कि कुछ समय के लिए पूरा चांद अंतरिक्ष में धर्ती की छाया से गुजरता है लेकिन प्रित्वी के वायू मंडल से गुजरते वक्त सूर्य की लाले मा वायू मंडल में बिखर जाती है और चंद्रमा की सतह पर पड़ती है इसे ब्लड मून भी कहा जाता है लेकिन इसे ब्लड में बिखर जाता है